Hello friends, welcome over YouTube channel. दोस्तों आज की वीडियो बहुत खास है। दोस्तों आज हम आपको बेस्ट बजट में जो आने वाले साउंड बार है वो सजेस्ट करेंगे। सो आप वीडियो को पूरे एंड तक देखिएगा, क्योंकि आप सबको पता है यार अभी फेस्टिव सीजन आ गया है एंड यार आप में से बहुत लोग होंगे जो बजट रेंज में साउंड बार परचेज करने की सोच रहे होंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो आप सबके लिए बड़ी खास है। दोस्तों अगर आपको इनमें से कोई सा भी मॉडल परचेज करना होगा तो डिस्क्रिप्शन में मैं परचेज लिंक दे दूंगा, आप वहां पे से परचेज कर लीजिएगा ताकि हमें भी उससे थोड़ी सी हेल्प हो जाए। एंड आप सबको पता है यार दोस्तों अभी सेल भी आने वाली है, तो यार आपके लिए उस समय पे भी काफी बेस्ट हो जाएगा अगर दोस्तों इनमें से किसी भी मॉडल पर ऑफर चल रहा होगा। सो यार वक्त ज्यादा ना गवाते हुए अपनी वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। So let's begin.
तो मैं आपको एक चीज़ पहले क्लियर कर देता हूँ, मैं जितने भी आपको साउंड बार सजेस्ट करूंगा सभी दोस्तों सबवूफर वाले सजेस्ट करूंगा, यानी कि two point one sound bar. मैं सिंगल साउंड बार आपको सजेस्ट इस वीडियो में नहीं करूंगा। अगर दोस्तों आपका बजट थ्री थाउजेंड तक का है तो दोस्तों इस बजट पर हमें जेब्रोनिक्स की तरफ से काफ़ी बढ़िया साउंड बार मिलता है। सबसे पहले मैं आपको मॉडल नंबर बता देता हूँ, Zebronics Zeb Juke Bar five. वैसे दोस्तों इस मॉडल का अभी करंट प्राइस चल रहा है two thousand nine hundred ninety nine rupees, but दोस्तों प्राइस जो है वो फ्लक्चुएट होते रहता है। मैं डिस्क्रिप्शन में जो परचेज लिंक दूंगा आप वहां पे देख लीजिएगा कि यार अभी इस मॉडल का करंट प्राइस क्या चल रहा है। अगर दोस्तों आपको थ्री थाउजेंड तक में ये मॉडल मिलता है तो काफ़ी बेस्ट होने वाला है, क्योंकि इस पर हमें पैंतालीस वाट्स आर एम एस का साउंड आउटपुट मिलता है, फाइव इंच का बेस ड्राइवर लगा हुआ मिल जाता है। साथ में दोस्तों हमें aux, F M, U S B, S D and Bluetooth की कनेक्टिविटी मिल जाती है। साथ में दोस्तों इसके साउंड बार पर हमें फोर टू टू इंच के ड्राइवर लगे हुए मिल जाते हैं। सो यार थ्री थाउजेंड रुपीज़ के हिसाब से दोस्तों ये काफ़ी बेस्ट डील हो सकती है। अब दोस्तों अगर आपका बजट फोर थाउजेंड से लेके फाइव थाउजेंड तक का है तो दोस्तों यार वैसे इस पे जेब्रोनिक्स के दो मॉडल्स हमें काफ़ी बढ़िया लगे हैं। मैं आपको मॉडल नंबर बता देता हूँ, Zebronics Juke Bar three nine double zero and दोस्तों दूसरा मॉडल है Zebronics Zeb Juke Bar four thousand. दोस्तों ये दोनों मॉडल काफ़ी बेस्ट हैं एंड यार प्राइस जो है वो फ्लक्चुएट होते रहता है, बट अगर आप कोशिश करिए कि अगर आपको ये फाइव थाउजेंड तक की रेंज में मिलते हैं तो मेरे हिसाब से काफ़ी बेस्ट डील आपके लिए हो सकती है, क्योंकि दोस्तों इस पर हमें अस्सी वाट्स आर एम एस का साउंड आउटपुट मिलता है, ब्लूटूथ का लेटेस्ट फाइव पॉइंट ज़ीरो वर्जन का सपोर्ट हमें मिलता है। अगर हम कनेक्टिविटी की बात करें तो दोस्तों इस पर हमें यू एस बी की कनेक्टिविटी मिलती है, aux, H D M I, A R C तक की कनेक्टिविटी दोस्तों इस पर हमें मिलती है, साथ में कोएक्सियल इनपुट पोर्ट भी मिल जाता है। सो ओवरऑल दोस्तों यार फाइव थाउजेंड तक की रेंज में ये वाला मॉडल भी काफ़ी बेस्ट है। अगर आप फाइव थाउजेंड में कोई बढ़िया साउंड बार परचेज करने की सोच रहे हैं तो डेफिनेटली आप इस साउंड बार को परचेज कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों अगर आपका बजट सिक्स थाउजेंड से सेवन थाउजेंड तक का है एंड आप इस प्राइस पॉइंट में कोई बढ़िया साउंड बार परचेस करने की सोच रहे हैं तो दोस्तों इस पर हमें मार्क्यू की तरफ से काफ़ी बढ़िया साउंड बार मिलता है। मॉडल नंबर आपको बता देता हूँ F S two three five and दोस्तों अभी इसका करंट प्राइस चल रहा है six thousand four hundred ninety nine rupees. दोस्तों इस पर हमें one twenty watts R M S का साउंड आउटपुट मिलता है, ट्रिपल पावर बेस मिलता है दोस्तों, डीपर रीचर साउंड हमें इस पर मिलता है, थ्री एक्स लाउडर साउंड भी इस पर हमें मिलता है। एंड अगर हम कनेक्टिविटी की बात करें तो दोस्तों इस पर हमें aux, optical and H D M I A R C की कनेक्टिविटी मिल जाती है। तो दोस्तों सिक्स से सेवन थाउजेंड तक की रेंज में ये वाला साउंड बार काफ़ी बेस्ट है। अगर आप सिक्स से सेवन थाउजेंड में परचेस कर रहे हैं तो आप इसी साउंड बार को परचेस करिएगा। अगर दोस्तों आपका बजट सेवन से एट थाउजेंड तक का है तो दोस्तों इस बजट पर हमें Blaupunkt S B W zero three देखने को मिलता है। दोस्तों इसका वीडियो हमने आपको दे दिया है अपने चैनल पर, इसकी unboxing, sound test, optical audio test सब चीज़ पे हमने वीडियो दे दी है। अगर दोस्तों आपको सेवन से एट थाउजेंड में परचेस करना है तो यार मेरे हिसाब से ये काफ़ी बेटर ऑप्शन आपके लिए होने वाला है, क्योंकि दोस्तों इस पर हमें डॉल्बी ऑडियो का सपोर्ट मिल जाता है जो कि दोस्तों इस साउंड बार पर काफ़ी खास है। एंड इस पर हमें एक सौ साठ वाट्स आर एम एस का साउंड आउटपुट मिल जाता है। सो साउंड क्वालिटी वाइज भी दोस्तों सही है एंड प्राइस पॉइंट के हिसाब से भी काफ़ी बढ़िया है। एंड इस पर हमें H D M I, A R C, optical, U S B, aux सबकी कनेक्टिविटी मिल जाती है। दोस्तों परचेस करना होगा तो डिस्क्रिप्शन में मैं परचेस लिंक भी दे दूंगा। अगर दोस्तों आपका बजट एट से नाइन थाउजेंड तक का है तो दोस्तों इस पर हमें बोट की तरफ से काफ़ी बढ़िया साउंड बार मिलता है। एंड दोस्तों ये टेन थाउजेंड के रेंज में मेरा फेवरेट साउंड बार है, क्योंकि साउंड क्वालिटी वाइज दोस्तों मुझे ये काफ़ी पसंद आया था। सबसे पहले मैं आपको इसका मॉडल नंबर बता देता हूँ, boat Aavante bar two zero five zero. And दोस्तों इसकी भी हमने वीडियो दे दी है, ऑडियो टेस्ट पे भी वीडियो आपको दे दी है, अगर आपने देखनी होगी तो जाकर देख लीजिएगा। दोस्तों इस पर हमें एक सौ साठ वाट्स आर एम एस का साउंड आउटपुट मिलता है, साथ में वायरलेस सबवूफर मिलता है। दोस्तों इसकी जो साउंड क्वालिटी ना, अगर आपको बहुत ही पावरफुल साउंड क्वालिटी वाला साउंड बार चाहिए तो आप इस मॉडल को देख सकते हैं यार, यकीनन आपका दिल खुश हो जाएगा। साउंड क्वालिटी हमें एक नंबर इस पर मिल जाती है। साथ में दोस्तों हमें इस पर aux, U S B, H D M I, A R C, optical सबकी कनेक्टिविटी भी मिल जाती है। तो दोस्तों मेरे हिसाब से यार आपको अगर हैवी साउंड वाला चाहिए ना तो आपने ये वाले मॉडल को परचेज करना है। अगर दोस्तों आपका टेन थाउजेंड तक का बजट है ना तो यार इस पे भी हमें बोट की तरफ से ही साउंड बार जो मिलता है वो बड़ा कमाल का है। दोस्तों इसकी भी वीडियो हमने दे दी है, देखनी होगी तो जाकर आप देख सकते हैं, अनबॉक्सिंग भी, साउंड टेस्ट भी। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको मॉडल नंबर बता देता हूँ, boat Aavante bar seventeen hundred D. दोस्तों ये टेन थाउजेंड रुपीज़ में आता है। एंड इस पर हमें सबसे जो खास बात है इस साउंड बार की, इस पर हमें डॉल्बी डिजिटल प्लस का सपोर्ट मिल जाता है जो कि इसे काफ़ी यूनिक बनाता है। एंड दोस्तों बोट ने इसे पहली बार अपने साउंड बार पर दे रखा है। एंड इस पर भी हमें वैसे सारे फीचर्स मिल जाते हैं जैसे कि H D M I, A R C, optical, U S B and Bluetooth. दोस्तों मेरे हिसाब से ये साउंड बार भी काफ़ी बेस्ट है। अगर आपको डॉल्बी डिजिटल प्लस वाला साउंड बार चाहिए, आप बोट में ही परचेस करना चाह रहे हैं तो आप इस मॉडल को परचेस करिए। मैंने पूरा टेस्ट करा हुआ है दोस्तों, इसकी भी जो साउंड क्वालिटी है वो हमें काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। सो टेन थाउजेंड रुपीज़ में दोस्तों आप इसी मॉडल को परचेस करिएगा।
अगर दोस्तों आपका बजट टेन थाउजेंड से लेके इलेवन थाउजेंड तक का है तो दोस्तों इस पर भी हमें काफ़ी बढ़िया साउंड बार मिलता है। दोस्तों हमें मोटोरोला की तरफ से M P sound X one sixty watt इस बजट पर देखने को मिलता है एंड इस पर हमें डॉल्बी ऑडियो का सपोर्ट मिल जाता है। दोस्तों वायरलेस सबवूफर के साथ मिलता है एंड इस पर हमें H D M I, A R C, Bluetooth, optical, U S B, aux इन सब की कनेक्टिविटी मिल जाती है। एंड दोस्तों इस प्राइस पॉइंट में ये वाला साउंड बार मेरे हिसाब से काफ़ी बेस्ट है। सो अगर आपका बजट टेन से इलेवन थाउजेंड तक का है तो आप इसी साउंड बार को परचेस करिएगा। फ्यूचर में हम कोशिश करेंगे कि यार जल्दी से इसकी detail video and sound test video भी आपके लिए लेकर आ जाएं। दोस्तों अब मैं आपको जितने भी साउंड बार सजेस्ट करूंगा वो सारे five point one channel sound bar हैं एंड सभी पर हमें काफ़ी पावरफुल साउंड आउटपुट मिलता है। तो दोस्तों अगर आपका बजट ट्वेल्व से थर्टीन थाउजेंड तक का है तो दोस्तों इस बजट पर हमें boat Aavante bar thirteen hundred D देखने को मिल जाता है। दोस्तों अभी इसका करंट प्राइस चल रहा है twelve thousand nine hundred ninety nine rupees and ये वाला साउंड बार दोस्तों काफ़ी बेस्ट है। अगर आपको रियल सिनेमैटिक सराउंड साउंड का एक्सपीरियंस करना है तो दोस्तों आप इस मॉडल को परचेस करिए, आपका दिल खुश हो जाएगा। एंड इस पर हमें डॉल्बी ऑडियो का भी सपोर्ट मिल जाता है। साथ में दोस्तों इस पर हमें two sixty watts R M S का साउंड आउटपुट मिलता है, Bluetooth five point zero version का सपोर्ट मिलता है, साथ में aux, U S B, optical, H D M I, A R C की कनेक्टिविटी मिल जाती है। तो दोस्तों आपको इस बजट में और कोई भी नहीं सोचना है, आपको ये वाले मॉडल को परचेस करना है। अगर दोस्तों आपका बजट थर्टीन से फोर्टीन थाउजेंड तक का है तो दोस्तों इस प्राइस पर हमें Zebronics ZEB-JUKE Bar nine four double zero pro देखने को मिलता है। एंड दोस्तों यार ये वाला जो साउंड बार है ये काफ़ी कमाल का हमें मिलता है। इस पर भी हमें फाइव पॉइंट वन चैनल का साउंड आउटपुट मिलता है। एंड दोस्तों सबसे मजे की बात, इस पर हमें five hundred twenty five watts R M S का साउंड आउटपुट मिलता है, जो कि यार इस लाइनअप में सबसे ज़्यादा पावरफुल है। एंड इस पर भी हमें डॉल्बी डिजिटल प्लस का सपोर्ट मिल जाता है। दोस्तों कनेक्टिविटी की बात करें तो इस पर हमें सारी कनेक्टिविटी ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे कि aux, H D M I, A R C, optical, Bluetooth. And इसका जो अभी करंट प्राइस चल रहा है दोस्तों वो है thirteen thousand nine hundred ninety nine rupees. So आप आंख बंद करके इस मॉडल को परचेस करिएगा अगर आपका थर्टीन से फोर्टीन थाउजेंड तक का बजट है। इससे बढ़िया साउंड बार आपको मार्केट में अभी देखने को नहीं मिलेगा। ओवरऑल यार five hundred twenty five watts R M S का साउंड आउटपुट है, तो सोचिए यार दोस्तों साउंड क्वालिटी क्या नेक्स्ट लेवल की हमें इस पर मिलेगी। सो आप इसी मॉडल को परचेस करिएगा। दोस्तों अब बात कर लेते हैं अपने लास्ट साउंड बार की। अगर दोस्तों आपका बजट फिफ्टीन थाउजेंड तक का है, फोर्टीन से फिफ्टीन थाउजेंड तक का है, तो दोस्तों इस बजट पर हमें Motorola M P sound X two hundred watts देखने को मिलता है। एंड दोस्तों ये वाला जो साउंड बार है ये थोड़ा यूनिक कॉन्सेप्ट के साथ आता है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ क्या यूनिक चीज़ है इस पर। इस पर दोस्तों हमें वायरलेस सबवूफर तो मिलता ही है, साथ में वायरलेस सराउंड साउंड स्पीकर भी मिलते हैं। तो दोस्तों ये चीज़ इस लाइनअप में यार काफ़ी यूनिक है एंड मेरे को लगता है कि यार आगे को हर कंपनी इस तरीके की टेक्नोलॉजी अपने सिस्टम में लाकर देगी। सो ये चीज़ यार काफ़ी बढ़िया लगी हमें। एंड इस पर भी दोस्तों हमें दो सौ वाट्स आर एम एस का साउंड आउटपुट मिलता है। साथ में दोस्तों डी एस पी टेक्नोलॉजी भी लगी हुई हमें इस पर मिलती है। एंड कनेक्टिविटी की बात करें तो दोस्तों इस पर हमें H D M I, optical, U S B, aux, Bluetooth five point zero version की कनेक्टिविटी मिल जाती है। तो दोस्तों यार फिफ्टीन थाउजेंड में मेरे हिसाब से यार ये काफ़ी इनोवेटिव साउंड बार है एंड आपको फिफ्टीन थाउजेंड की रेंज में ये वाले मॉडल को ही परचेस करना है।
तो दोस्तों ये सारे मॉडल्स आप परचेज कर सकते हैं, काफ़ी बेस्ट हैं एंड टू थाउजेंड ट्वेंटी में इनसे बेटर साउंड बार अभी मार्केट में हमें देखने को नहीं मिलते हैं। सो अगर आपको कोई सा भी साउंड बार परचेज करना होगा तो जरूर से आप परचेज कर लीजिएगा। मैं डिस्क्रिप्शन में सारे साउंड बार्स के परचेज लिंक दे दूंगा, आप परचेज कर लीजिएगा। एंड दोस्तों इससे पहले मैंने आपको प्रीमियम साउंड बार की कैटेगरी पे भी वीडियो दे दी है। अगर आपको प्रीमियम साउंड बार परचेज करना है जिस पर डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट हमें मिलता है, सो उस वीडियो को भी आप देख सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा उस वीडियो का। एंड अगर दोस्तों आपको five point one home theatre system purchase करने हैं तो मैंने उस पर भी वीडियो आपको दे दी है। अगर आपने वो वीडियो भी देखनी होगी तो मैं डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक भी दे दूंगा, आप जाकर देख लीजिएगा। आशा करता हूं यार दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करिए, शेयर करिए। अगर आप हमें फर्स्ट टाइम देख रहे हैं सो प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।